शेर और पंडित की रोचक कहानी। एक गांव था। उस गांव के रास्ते में बहुत घना जंगल था। जंगल घना होने के कारण तरह तरह के पशु पक्षी जंगल में रहते थे। एक शेर भी रहता था। शेर कभी कभी गांव में घुसकर काफी तहलका मचाता था। इसी वजह से गांव वाले जंगल के रास्ते में एक पिंजड़ा रख दिए थे। रात हुई, सभी अपने घरों के अंदर हो गए, गांव शांत हो गई। तभी शेर उसी रास्ते से गांव की ओर जा रहा था। रास्ते में लगा पिंजड़ा में उसका पैर फंसा और भारी शरीर होने के कारण शेर पिंजड़े में बंद हो गया। अब वह उस पिंजड़े में बुरी तरह से फंस चुका था। काफी कोशिश करने के बावजूद भी वह वहां से नहीं निकल पाया। सुबह हुई, कुछ समय बाद एक पंडित उसी रास्ते से गांव में पूजा कराने जा रहा था। तभी शेर बोला,
नहीं पंडित, मैं ऐसा नहीं करूंगा।
शेर की लाचारी देखकर पंडित को शेर पर दया आ गई और वह बगल के तालाब से पानी ले आया और शेर को पानी पिलाया। शेर पानी पी लिया। उसके बाद फिर से पंडित को बोला,
पंडित प्यास तो बुझ गई, अब पूरी रात से भूखा हूँ, कुछ खाने को दे दूं।
शेर ने फिर से आवाज लगाई, ओ पंडित,
मैं इस पिंजरे में बुरी तरह से फंस चुका हूँ, कृपा करके इस पिंजरे से मुझे आजाद करा दो।
नहीं, नहीं, मैं तुम्हारी और सहायता नहीं कर सकता। तुम एक मांसाहारी जीव हो, पिंजड़े के बाहर आते ही तुम अपना अस्तित्व में आ जाओगे।
मैं तुम्हें कुछ नहीं करूंगा, तुम्हारे परिवार को भी कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा।
पंडित उसकी बात मानकर पिंजड़ा का दरवाजा खोल दिया और शेर बाहर आ गया। शेर बाहर आते ही पहले चैन की सांस ली
और बोला, मेरी अभी तक भूख मिटी नहीं है और भोजन भी सामने है, सो भोजन तलाशने का भी जरूरत नहीं है। अब झट से तुझे अपना शिकार बना लेता हूँ।
इतना सुन पंडित डर से कांपने लगा और बोला,
मैं जीव ही उसी तरह का हूँ, मुझे बहुत जोर से भूख लगी है, तो अब कुछ नहीं।
संयोग से ये सब घटना पास के एक पेड़ पर बैठे बंदर देख था। शेर और पंडित में बहस चल ही रहा था, तभी बीच में से बंदर बोल
पड़ा, क्या बात है पंडित, क्या बहस हो रही है?
पंडित सारी कहानी कहकर बंदर को सुनाया। बंदर
बोला, अच्छा तो ये बात है, वैसे पंडित मुझे एक बात समझ नहीं आई, इतना बड़ा शेर इस छोटे से पिंजरे में कैसे आ सकता है? नहीं नहीं, ये हो ही नहीं सकता।
शेर को अपनी बेइज्जती होते देख रहा नहीं गया और शेर बोला,
मैं अभी दिखा देता हूँ, इस पिंजरे में फिर से जाकर।
और इतना कह शेर फिर से उस पिंजरे में चला जाता है और पिंजरा का दरवाज़ा बंद हो जाता है। और उसके बाद शेर
बोला, देखो मैं इसी तरह पिंजरे में था।
बंदर बोला।
अब देख क्या रहे हो पंडित, अपनी जान बचा कर भाग लो। और पंडित वहां से भाग जाता है। शेर फिर से पिंजरे में कैद हो जाता है। कहानी का सार, पहले सोचें और फिर उसके अनुसार कार्य करें।